Infographics जो हैं ये बेसिकली जो वर्ड है वो है इंफॉर्मेशन ग्राफिक्स, जिसको हम जब शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं तो हम कहते हैं इन्फोग्राफिक्स। अब सवाल ये पैदा होता है कि इन्फोग्राफिक्स दरअसल हैं क्या? देखें जी, बहुत ही आसान सी बात है। जब भी किसी भी इंफॉर्मेशन को ग्राफिक्स की सूरत में या ग्राफिक्स की मदद से प्रेजेंट किया जाता है तो वो बेसिकली इन्फोग्राफिक कहलाता है। आ, मिसाल के तौर पे अगर हम स्मोकिंग के जो नुकसानात हैं, डिसएडवांटेजेस हैं, इनके हवाले से अगर एक ग्राफिकल इंफॉर्मेशन प्रोड्यूस करें तो ये डिसएडवांटेजेस ऑफ स्मोकिंग पे एक इन्फोग्राफिक कहलाएगा। अच्छा, अब बात यह है कि इन्फोग्राफिक हम बनाते क्यों हैं या इस्तेमाल क्यों करते हैं, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है। देखें, ये नेचुरल है कि इंसान का जो दिमाग है वो किसी भी इंफॉर्मेशन को बेहतर तरीके से प्रोसेस कर सकता है, ज़्यादा बेहतर तरीके से प्रोसेस कर सकता है अगर वो इंफॉर्मेशन विजुअल की फॉर्म में हो। आप लोगों को मालूम होगा हमें चेहरे अक्सर याद रह जाते हैं, नाम याद नहीं रहते। आप लोगों को बहुत सारे ऐसे लोग याद होंगे जो स्कूल में बहुत अरसा पहले आपके साथ पढ़ते रहे, आज आपको उनके नाम शायद याद नहीं, लेकिन उनका चेहरा अभी भी आपकी आंखों के सामने और आपको याद है। तो बेसिकली क्या प्रूफ हुआ कि विजुअल ज़्यादा देर तक याद रह जाता है और ज़्यादा आसानी से समझा जा सकता है। इसीलिए हम किसी भी इंफॉर्मेशन को जब प्रेजेंट करते हैं तो बीइंग ग्राफिक डिज़ाइनर हम उसको ग्राफिक्स की सूरत में या विजुअल की सूरत में जो है वो प्रेजेंट करते हैं और यही कहलाता है इन्फोग्राफिक्स। अच्छा, कुछ स्टैटिस्टिक्स मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ जो कि सपोर्ट करते हैं इन्फोग्राफिक के आइडिया को, और फिर उसके बाद हम इसके बारे में कुछ मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। एक मोहतात रिसर्च के मुताबिक 40% लोग जो हैं वो किसी भी इंफॉर्मेशन को ज़्यादा बेहतर तरीके से रिस्पॉन्स करते हैं, समझते हैं जब वो इंफॉर्मेशन विजुअल की फॉर्म में होती है, ना कि अल्फाज की फॉर्म में। देखें, आ, हमें पता है कि कोई भी जो इन्फॉर्मेशन है वो वर्ड्स की सूरत में प्रोवाइड की जा सकती है। जैसे कि इस वक्त मैं भी आप लोगों से बात कर रहा हूँ और आप लोगों को कुछ चीज़ समझा रहा हूँ। जब मैं उसी कॉन्सेप्ट के हवाले से या उसी चीज़ के हवाले से आपको कोई एग्जाम्पल दिखाता हूँ जो विजुअल फॉर्म में होती है, तो आपके लिए उस चीज़ को समझना ज़्यादा आसान हो जाता है। लिहाजा यही वो वजह है जिसकी वजह से हम लोग इन्फोग्राफिक को डिज़ाइन करते हैं। अच्छा, एक और रिसर्च ये कहती है कि 45% से भी ज़्यादा मार्केटियर्स या बिजनेस को रन करने वाले जो लोग हैं वो आज के दौर में अपनी प्रोडक्ट्स को सेल करने के लिए या उनको प्रमोट करने के लिए इन्फोग्राफिक का सहारा लेते हैं। मिसाल के तौर पे अगर एक चाय का ब्रांड है और वो उन्होंने अपना एक फेसबुक पे पेज बनाया या किसी भी सोशल कम्युनिकेशन वेबसाइट पे पेज बनाया या अपनी एक वेबसाइट बनाई, अब वो अपनी वेबसाइट पे या अपने फेसबुक पेज के ऊपर एक इन्फोग्राफिक बना के शो करेंगे जो कि क्या बता रहा होगा, वो बता रहा होगा कि चाय पीने से इंसान की जो वर्क कैपेसिटी है या जो उसकी परफॉर्मेंस है वो किस कदर बूस्ट हो जाती है। तो ये चाय और कॉफ़ी के जो ब्रांड्स होते हैं वो अक्सर अपनी सोशल कम्युनिकेशन वेबसाइट्स पे या अपनी ऑफिशियल वेबसाइट्स पे इस तरह की इन्फोग्राफिक्स बनाते हैं और लॉन्च करते हैं ताकि देखने वाले जो हैं वो उनकी प्रोडक्ट में इंटरेस्ट लें। अच्छा, अगर कुछ थोड़ी सी हिस्ट्री की बात की जाए इन्फोग्राफिक की, तो ये भी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि इन्फोग्राफिक की हिस्ट्री जो है वो बहुत ज़्यादा पुरानी है। जो केव पेंटिंग है जिसकी एक नमूना आप इस वक्त देख सकते हैं, कहा यह जाता है कि ये जो केव पेंटिंग है जो इंसान ने गारों के दौर में, जब वो गारों में रहता था और उसके पास प्रॉपर लैंग्वेज सिस्टम भी नहीं था, उस दौर में इंसान ने इन्फोग्राफिक्स का सहारा लिया अपना मैसेज दूसरे इंसानों तक कम्युनिकेट करने के लिए। अगर हम गौर करें तो इन केव पेंटिंग्स के अंदर उस दौर के जो लोग थे गारों के ज़माने के, उन्होंने मुख्तलिफ़ जानवरों से बचने के लिए, ख़तरे से बचने के लिए इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड की दूसरे लोगों को, और इसी तरह से तस्वीरी खाकों की मदद से शिकार के हवाले से भी इंफॉर्मेशन जो है वो दी लोगों को। तो ये जो एक केव पेंटिंग है इसको माना जाता है कि ये इन्फोग्राफिक का जो अमल था वो इस केव पेंटिंग के साथ ही शुरू हो गया था, जब इंसान ने विजुअल की फॉर्म में या तस्वीरी खाकों की मदद से कोई भी इंफॉर्मेशन दूसरे इंसान तक पहुंचाना शुरू की थी।
तो चलें अब कुछ बात कर लेते हैं इन्फोग्राफिक की टाइप्स के हवाले से। तीन मेजर कैटेगरीज या टाइप्स पाई जाती हैं इन्फोग्राफिक्स के हवाले से। जो तीन मेजर कैटेगरीज हैं उनमें से जो पहली कैटेगरी या टाइप है वो है स्टैटिस्टिकल इन्फोग्राफिक। ये जो स्टैटिस्टिकल इन्फोग्राफिक होते हैं ये वो होते हैं जिनका ताल्लुक अदाद शुमार से होता है। जिस तरह अभी मैंने आपको सिगरेट पीने के नुकसानात के हवाले से बात की, तो इसी हवाले से अगर कोई ऐसा इन्फोग्राफिक क्रिएट किया जाए जो मुतालिया कर रहा हो या मुशाहिदा कर रहा हो इस चीज़ के ऊपर कि सिगरेट पीने वाले लोगों में कितने ज़्यादा चांसेस हैं कैंसर की बीमारी लाहक होने के बजाय उन लोगों के जो कि सिगरेट नहीं पीते। तो अब ये जो एक रिसर्च है या ये जो एक सवाल है, इसको सपोर्ट करने के लिए जब हम ग्राफिक्स क्रिएट करेंगे और ग्राफिक्स की मदद से एक इन्फोग्राफिक बनाएंगे तो उसमें डेफिनेटली हम स्टैटिस्टिक्स का सहारा लेंगे। तो ये जो एक टाइप है ये है स्टैटिस्टिकल इन्फोग्राफिक की। अच्छा, फिर इसके बाद एक और टाइप या कैटेगरी आती है जो कि कहलाती है प्रोसेस फ्लो चार्ट इन्फोग्राफिक। अब ये जो प्रोसेस फ्लो चार्ट है इसका ताल्लुक किसी भी प्रोसेस से होता है। जब आप कोई भी प्रोसेस ग्राफिक्स की सूरत में या तस्वीरी शक्ल में आप बयान करते हैं तो बेसिकली आप एक ऐसा इन्फोग्राफिक क्रिएट कर रहे हैं जो कि जिसका ताल्लुक जो है, जिसकी कैटेगरी जो है वो टाइप जो है वो प्रोसेस फ्लो चार्ट वाली है। मिसाल के तौर पे पेंसिल से हम ड्राइंग करते हैं, स्केचिंग करते हैं, लिखते हैं। अब फैक्ट्री में ये पेंसिल तैयार किस तरह से होती है, अब ये एक पूरा प्रोसेस है। अगर इस प्रोसेस के हवाले से एक इन्फोग्राफिक क्रिएट किया जाए तो वो कहलाएगा एक प्रोसेस फ्लो इन्फोग्राफिक। इसी तरह से एक और कैटेगरी, तीसरी जो कैटेगरी है वो है जनाब अली जोग्राफिक इन्फोग्राफिक्स। ये जो जोग्राफिक इन्फोग्राफिक्स होते हैं इनका ताल्लुक होता है ज्योग्राफी से, यानी कि इलाके से। मिसाल के तौर पे अगर हम बात कर लें कि एशिया के रीजन के अंदर आईटी एजुकेशन के हवाले से क्या ट्रेंड्स हैं, तो अब ये जो बात है, जो रिसर्च है, इसको अगर हम ग्राफिक्स की सूरत में बनाएंगे तो इसके अंदर डेफिनेटली हमें एशिया का जो रीजन है, जो ज्योग्राफी है, वो हमें शो करनी पड़ेगी और उस ज्योग्राफी की बुनियाद के ऊपर हम जो है ये ग्राफिक क्रिएट करेंगे इंफॉर्मेशन को हासिल करके। तो बेसिकली इंफॉर्मेशन ग्राफिक्स के बारे में आपने देखा कि ये एक ऐसा काम है जो ग्राफिक डिज़ाइनर्स जिसकी मदद से किसी भी किस्म की इंफॉर्मेशन को ग्राफिक्स की मदद से और तस्वीरी शक्ल के अंदर प्रेजेंट करते हैं। और इसका फ़ायदा ये होता है कि जो देखने वाला है, जो व्यूअर है, वो बड़ी आसानी से उस इंफॉर्मेशन को अंडरस्टैंड कर सकता है और ज़्यादा देर तक याद रख सकता है। आजकल के दौर के अंदर डिजिटलाइजेशन का दौर है और डिजिटल मीडिया का दौर है। डिजिटल मीडिया के ऊपर आप किसी भी बड़े ब्रांड या बड़ी कंपनी के फेसबुक पेज पे चले जाएं, आप इंस्टाग्राम प्रोफाइल्स पे चले जाएं, वहाँ पे वो जो कंपनीज़ हैं, जो ब्रांड्स हैं, वो अपनी प्रोडक्ट या सर्विस से रेलेवेंट टॉपिक्स पे रिसर्च करके डिफरेंट इन्फोग्राफिक्स जो हैं वो डिज़ाइनर से, ग्राफिक डिज़ाइनर से बनवा के वहाँ पे अपलोड करते हैं और लोगों तक पहुँचाते हैं, ताकि लोगों का उनके जो ब्रांड या प्रोडक्ट है उसमें इंटरेस्ट बना रहे और उनकी जो वो वेबसाइट है उसके ऊपर उनकी ट्रैफिक भी रहे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको विज़िट करते रहें। तो ये इन्फोग्राफिक्स के हवाले से हमने सारी डिस्कशन की। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इसकी समझ आई होगी और अब आने वाले लेसन्स में हम इन्फोग्राफिक्स के हवाले से कुछ मज़ीद बातें जो हैं उनको जानेंगे और इन्फोग्राफिक बनाना भी सीखेंगे।